नमस्कार दोस्तों, मैं कन्हैया लाल स्वागत करता हूं आपका इस YouTube channel study with KL sir में। दोस्तों, आज मैं फिर आपके लिए लेकर आया हूं उपसर्ग शब्दों का टेस्ट। दोस्तों, इस टेस्ट में 20 प्रश्न होंगे जो परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण होंगे। तो टेस्ट को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, टेस्ट को पूरा देखिए। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही अच्छा अच्छा कंटेंट अवेलेबल होता है, टेस्ट सीरीज वगैरह। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि कमेंट में कमेंट करके जरूर जाइएगा कि आपके कितने सही हुए और टेस्ट का लेवल कैसा था। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला प्रश्न है, किस शब्द में उपसर्ग एवं प्रत्यय का एक साथ प्रयोग हुआ है? अपमानित, स्वयंवर, सहपाठी, अभाव। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, अपमानित। दोस्तों, अपमानित में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों का एक साथ प्रयोग हुआ है। इसमें अप तो उपसर्ग है, मान शब्द है और इत प्रत्यय है। इस प्रकार से इसमें उपसर्ग और प्रत्यय दोनों का एक साथ प्रयोग हुआ है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, किस शब्द में सम उपसर्ग नहीं लगा है? संस्मरण, संतोष, संस्कृत, सज्जन। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, सज्जन। दोस्तों, सज्जन में सत उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, बल्कि इन सभी में सम उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। तो यह सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, सज्जन। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, व्यूह में उपसर्ग है वी, व्यय, व्यूय, व। तो बताइए यहाँ पर सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, वी. दोस्तों, व्यूह में वी उपसर्ग है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, प्र उपसर्ग का प्रयोग निम्न में से किस शब्द में नहीं हुआ है? प्रण, प्रसिद्ध, प्रताप, प्रमाण। तो बताइए दोस्तों, यहां पर सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, प्रण। दोस्तों, यहाँ पर जो ये प्रण शब्द है इसमें प्र उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, जबकि प्रसिद्ध में प्र उपसर्ग है, प्रमाण में प्र उपसर्ग है और प्रताप में भी प्र उपसर्ग है। तो सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, प्रण। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पांच, निम्नलिखित में से उपसर्ग रहित शब्द कौन सा है? अत्यधिक, सुरेश, निदेश, सुयोग। तो बताइए दोस्तों, यहाँ पर सही उत्तर क्या है?
दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, सुरेश। दोस्तों, यहाँ पर सुरेश के टुकड़े नहीं होंगे, इसमें सुपसर्ग नहीं है, जबकि अत्यधिक में अति प्लस अधिक, निदेश में नि प्लस देश और सुयोग में सु प्लस योग टुकड़े हो जाते हैं, जबकि सुरेश के नहीं होते हैं। तो यहाँ पर जो सुरेश है, इस यह उपसर्ग रहित शब्द है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छह, किस शब्द में कु का प्रयोग उपसर्ग के रूप में नहीं हुए है? कुफल, कुरूप, कुमार्ग, कुसुम। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, कुसुम। दोस्तों, यहाँ पर जो कुसुम है इसमें कु का उपयोग उपसर्ग के रूप में नहीं हुआ है, जबकि कुफल में कु प्लस फल, कुरूप में कु प्लस रूप और कुमार्ग में कु प्लस मार्ग उपसर्ग के रूप में प्रयोग होता है, जबकि इसमें नहीं है। तो यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर चार। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, निर उपसर्ग का प्रयोग रहित शब्द है निर्जल, निरोग, निराकार, निर्भय। यहाँ पर निर्मय ये हलंत है, तो यहाँ बताइए दोस्तों सही उत्तर क्या है निरुपसर्ग से रहित शब्द? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, निरोग। दोस्तों, यहाँ पर जो निरोग शब्द है वो नीह, नीह प्लस रोग से मिलकर बना है और निरोग बन गया, जबकि निर्जल में निर प्लस जल, निराकार में निर प्लस आकार और निर्भय में निर प्लस भय है। तो यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर दो। अपन से पूछा था निरुपसर्ग रहित शब्द, तो रहित शब्द है विकल्प नंबर दो, निरोग। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, नए उपसर्ग का प्रयोग रहित शब्द है नकुल, नास्तिक, नपुंसक, नर्तकी। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, नर्तकी। दोस्तों, नए उपसर्ग का प्रयोग रहित शब्द है नर्तकी, इसमें नए उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, जबकि नकुल में न प्लस कुल हो जाता है, नास्तिक में न प्लस आस्तिक हो जाता है और नपुंसक में न प्लस पुंसक हो जाता है। तो इस प्रकार से इन तीनों में नए उपसर्ग का प्रयोग हो रहा है, जबकि नर्तकी में नए उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, किस शब्द में वी उपसर्ग नहीं है? किस शब्द में वी उपसर्ग नहीं है? वी उपसर्ग नहीं है, वी उपसर्ग नहीं है। वियोग, व्याकरण, वित्त, व्याख्या। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, वित्त। दोस्तों, यहाँ पर जो ये वित्त है इसमें वी उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, जबकि वियोग में वी प्लस योग, व्याकरण में वी प्लस आकरण और व्याख्या में भी वी का प्रयोग होता है, जबकि वित्त में वी का प्रयोग नहीं है। तो यहाँ पर उत्तर है विकल्प नंबर तीन, वित्त। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, नी उपसर्ग से बना शब्द है निराकार, निर्मल, नियंत्रण, निरोग। तो बताइए यहाँ पर सही उत्तर क्या है?
दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, नियंत्रण। यहाँ पर नि उपसर्ग का प्रयोग हुआ है दोस्तों, जबकि निराकार में निरुपसर्ग है, निर्मल में भी निरुपसर्ग है और निरोग में निह उपसर्ग है, निह उपसर्ग है। तो यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन, नियंत्रण। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर ग्यारह, प्रत्युपकार में उपसर्ग है प्र, प्रति, परि, प्रत्यय। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है दोस्तों? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर दो, प्रति। दोस्तों, प्रत्युपकार में प्रति उपसर्ग है, प्रति प्लस उपकार प्रत्युपकार। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बारह, आगमन शब्द में कौन सा उपसर्ग है? नीचे दिए गए विकल्पों में से चयन कीजिए, आ, औ, आग, अ। तो बताइए दोस्तों, आगमन में कौन सा उपसर्ग है? दोस्तों, आगमन में उपसर्ग है आ, विकल्प नंबर एक, आ, आ प्लस गमन आगमन। तो यहाँ पर उत्तर है विकल्प नंबर एक, आ। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह, अत्यंत शब्द का प्रयोग तो उपसर्ग है अत, अ, अत्य, अति। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, अति। दोस्तों, अति में अगर अपन अंत जोड़ेंगे तो यहाँ पर अत्यंत बन जाएगा, अति में अंत जोड़ेंगे अत्यंत बन जाएगा, तो यहाँ पर उपसर्ग है विकल्प नंबर चार, अति। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, अतीव शब्द में निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग है? अति, अपि, अधि, अति। तो बताइए दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, अति। दोस्तों, अति, अति उपसर्ग से मिलकर ही अतीव शब्द का निर्माण हुआ है, अति प्लस ईव अतीव। तो चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, अनादर शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा है? दर, आन, अना, अन। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार, अन। दोस्तों, अन प्लस आदर बराबर अनादर बनता है, तो यहाँ पर है विकल्प नंबर चार, अन सही। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सोलह, निम्न में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो आध्यात्मिक, वागीश, पर्याप्त, संग्रह। तो बताइए यहाँ पर सही उत्तर क्या है दोस्तों? दोस्तों, यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, आध्यात्मक। दोस्तों, यहाँ पर पूछा है कौन सा शब्द अशुद्ध है, कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो अशुद्ध है आध्यात्मक, जबकि वागीश सही है, संग्रह सही है और पर्याप्त सही है। आध्यात्मक की जगह यहाँ पर होता है दोस्तों, आध्यात्मक की जगह आध्यात्मिक होता है दोस्तों, आध्यात्मिक होता है, आध्यात्मिक होता है, इसलिए यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर एक, आध्यात्मिक। अपन से अशुद्ध पूछा था। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों, अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सत्रह, प्रति उपसर्ग से कौन सा शब्द बना है? प्रयत्न, प्रबल, प्रत्यक्ष और पराजय, यहाँ पर था दोस्तों प्रयत्न और था प्रबल, प्रत्यक्ष पराजय। तो यहाँ पर प्रति उपसर्ग से बना शब्द बताइए कौन सा है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर तीन प्रत्यक्ष। दोस्तों यहाँ पर जो है प्रति उपसर्ग से बना शब्द प्रत्यक्ष है, इसमें प्रति प्लस अक्षी मिलकर प्रत्यक्ष बनता है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर अट्ठारह, नीचे लिखे स्वर में कौन सा स्वर आगे मिलाने वाला स्वर है? आ, ओ, उ, ई। तो बताइए दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक आ, आगे मिलाने वाला स्वर उपसर्ग आ है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर उन्नीस, इनमें से किस शब्द में अनुपसर्ग नहीं है? अंधिकार, अनुपयोगी, अनुर्वर, अनुकरण। तो बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर चार अनुकरण। दोस्तों यहाँ पर अनुकरण में अनु उपसर्ग है और अपन से पूछा है कि अन उपसर्ग नहीं है, तो अनधिकार में अन प्लस अधिकार अनुपसर्ग है, अनुपयोगी में अन प्लस उपयोगी अनुपसर्ग है, अनुर्वर में अन प्लस उर्वर अनुर्वर है, जबकि अनुकरण में अनु प्लस करण अनुपसर्ग है। तो यहाँ पर सही उत्तर है विकल्प नंबर चार अनुकरण। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बीस। उससे पहले आपसे निवेदन है कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी मित्रों को, सभी दोस्तों को इसका फायदा मिल सके। चलिए अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर बीस, किस शब्द में कोई उपसर्ग नहीं है? निकट, विशेष, प्रदेश, आदेश। तो बताइए दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है। दोस्तों इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प नंबर एक निकट। दोस्तों इसमें कोई उपसर्ग नहीं है, जबकि विशेष में वी प्लस शेष हो जाता है, वी प्लस शेष हो जाता है, प्रदेश में पर प्लस देश हो जाता है दोस्तों, और आदेश में आ प्लस देश हो जाता है। तो इन तीनों में उपसर्ग है, इन तीनों में विशेष, आदेश और प्रदेश में उपसर्ग है, जबकि निकट में कोई उपसर्ग नहीं है दोस्तों। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं जल्दी ही नए वीडियो नए टेस्ट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।